मंगुंटा रेड़ी जिसने कुल 7 बयान दिए कुल 3 बयान दिए उसके बेटे रागह मंगुंटा ने 7 बयान दिए बाब बेटे ने मिलाके 10 बयान दिए और इस दस बयान को पीछे, जब उनसे पहले पूछा गया, 16 सितंबर को पूछा गया, E.D. के द्वारा पूछा गया, कि क्या आप अरविंद केजरिवाल से मिले थे जानते हैं, तो उसने उसी बात की सच्चाई को उजागर किया, जो बात सच थी, उसने कहा, हाँ मैं मिला था, लेकिन चेरिटेबल टेस्ट की जमीन के मामले में मिला था, लेकिन उसके बाद, उसके बेटे को, रागो मंगुन्टा को गिरिफ्तार किया जाता है, रागो मंगुन्टा को जेल के अंदर रखा जाता है, पांच महीने तक जेल में रखा जाता है और तब वो अपना बयान बदल देता है 16 सितंबर पर पहली बार कारवाई होती है मंगुंता रेड़ी सांसत पर रेड़ होती है 16 सितंबर 2022 को और 10 फरवरी तक लगातार उसको कहा जाता है बयान दो बयान दो बयान दो केजरिवाल के खिलाब वो बयान नहीं देता तो 10 फरवरी को उसके बेटे रागो मंगुंता को गिरिफ्तार कर लिया जाता है और 10 फरवरी से लेकर 16 जुलाई तक साथ बयान लिये जाते हैं रागो मंगुंता के मंगुंता रेड़ी सांसत के बेटे रागो मंगुंता के कितने बयान साथ बयान तीन बयान बाप का साथ बयान बेटे का और उन पांच महीनों में जो साथ बयान वो देता है उसमें भी पूछा जाता है छे बयान में अर्विंद केजरिवाल को जानते हो अर्विंद केजरिवाल ने कोई घोटाला किया है अर्विंद केजरिवाल पे कुछ बोलना है उसने का नहीं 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 बिलकुल नहीं लेकिन पांच महीने की जेल के बाद वो तूट जाता है और सात्वा बयान 16 जुलाई को उसका होता है और वो बदल जाता है वो वही साजिस का हिस्सा बन जाता है पांच महीने के प्रतारना के बाद बदल जाता है और अरविंद केजरिवाल के खिलाफ बयान देता है